अस्सलामुअलैकुम, welcome to student tube. आज के इस lecture में chapter 5 I.COM Part 1 Business Math book Shahid Jamal के chapter है linear and quadratic equation. Question है हमारा 5.102 पार्ट ए है, तो x square minus eight x plus fifteen is equal to zero. So x square minus eight x is equal to fifteen उधर चला गया, माइनस का हो गया, एट का हाफ का स्क्वायर यानी कि फोर का square. So x square minus eight x plus four का स्क्वायर होता है sixteen is equal to minus fifteen plus sixteen, ठीक है। सो ये हो गया formula x minus four का स्क्वायर is equal to यहाँ पर आ गया one, square root on both side. So x minus four का होल स्क्वायर का रूट और वन का root. So root cancel, x minus four is equal to plus minus one. So x minus four is equal to one और x minus four is equal to minus one. So x is equal to one plus four, x is equal to minus one plus four. तो ये हो गए फाइव और ये हो गए माइनस का वन प्लस का फोर, माइनस होंगे तो आ जाएंगे three. So five and three answer, ठीक है। पार्ट टू करते हैं, बी पार्ट में है हमारे पास। अब देखें अभी जितने भी हमने क्वेश्चंस किए उसमें जो है कोफिशिएंट जो था यानी कि एक्स स्क्वायर के पास जो वैल्यू थी वो वन ही होती थी। अब यहाँ पर टू है, ठीक है, या फिर थ्री भी हो सकती है, फाइव भी हो सकती है, एग्जाम में कुछ भी आ सकता है। तो आपने इसे किस तरह से सॉल्व करना है, सब कुछ सेम रहेगा, सिर्फ आपने क्या करना है, पहले तो आपने इसे एक बार इसी तरह से उतारना है, plus four is equal to zero. अब फोर जो है वही सेम उधर ले जाएंगे पहले, two x square minus six x is equal to four. अब ये जो टू है ना, आपने इसको सिक्स से भी डिवाइड करना है और फोर से भी डिवाइड करना है। तो ये क्या हो जाएगा, x square minus six x upon two is equal to four upon two. अब ये फोर प्लस का था, वहाँ गया तो माइनस का हो गया। टू वन ज़ा टू, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर। तो क्या रहा, x square minus three x is equal to minus two, ठीक है। तो अब थ्री के हाफ का स्क्वायर, बाकी सेम मेथड है, थ्री के हाफ का स्क्वायर यानी कि वन पॉइंट फाइव का स्क्वायर लगेगा। So x square minus three x plus two point two five, one point five का स्क्वायर होता है two point two five is equal to minus two plus का two point two five. So x minus two point two five किसका स्क्वायर होता है, वन पॉइंट फाइव का। तो ये formula बन गया is equal to, यहाँ पर माइनस किया तो ये बन गया zero point two five, square root on both side. So ये हो गए x minus one point five का होल स्क्वायर का square root is equal to zero point two five का स्क्वायर रूट। तो ये कैंसिल हो गया, तो हमारे पास आ गया x minus one point five is equal to plus minus zero point two five का रूट होता है ज़ीरो पॉइंट फाइव।
तो x अब यहाँ पर minus one point five is equal to zero point five plus का और x minus one point five is equal to minus का ज़ीरो पॉइंट फाइव, तो x is equal to zero point five plus one point five is equal to two हो गए और x is equal to minus zero point five plus one point five is equal to one हो गए। तो आंसर आया टू और वन। तो ये था आज का क्वेश्चन। उम्मीद करती हूँ कि आपको अच्छे समझ आ गया होगा। मज़ीद एक्सरसाइजेज एंड क्वेश्चंस के लिए चैनल को कर दें Subscribe एंड साथ ही अपने classmate एंड फ्रेंड से शेयर भी ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।